स्टोरी टाइम E.N.D.I. उत्तरवरदेश का स्टोरी टाइम मैं रादक हूँ और मैं चंचल और हम कहानियों की रंगी दुनिया में रहते हैं चलो हमारे साथ हलो बच्चों, आज मैं आपके लिए एक ऐसी स्टोरी लेकर आई हूँ जिससे हम ये सीखेंगे कि हमारे पास जो भी है या हम जैसे भी दिखते हैं हमें उसी में खुश रहना चाहिए तो आईए सुनते हैं एक ऐसे ही क्रो की स्टोरी When the crow became happy One day, a crow was sitting on the branch of a tall tree तभी वहा कुछ बच्ची आगए और सब उसे देख कर उसका मजाग बनाने लगे वे बोले, ओ हो, look at that black crow, how ugly it is The crow felt very sad और वो वहा से उड़कर दूरे पॉंट के पास चला गया There he saw a swan and the swan was swimming happily वो swan के पास गया और बोला You are so lucky, you look so beautiful, you must be very happy No, no, you are mistaken तुम्हें गलत फैमी हुई है, मैं हापी नहीं हूँ मेरे पास तो only one color है I have only white color, केवल एक ही color I think parrot मुझसे ज्यादा हापी होगा Because he is having two colors, green and red तुम्हें पारट से ही ये सवाल क्यों नहीं करते फिर crow उड़ते उड़ते, parrot के पास गया और बोला, parrot, you must be very happy As you have two colors Parrot भी उदास होकर बोला No, no, not very happy As I have just two colors, red and green अच्छा होगा कि तुम peacock के पास चाओ Because peacock is multi-colored उसके पास इतने सारे bright and beautiful colors है वो तो जरूर ही बहुत खुश होगा ये सुनकर crow उड़ता उड़ता पीकॉक के पास गया और बोला, you must be very happy peacock As you have so many beautiful colors Listening to this, peacock बोला No, no crow, you are mistaken तुम्हें लगता है कि मैं बहुत खुश हूँ लेकिन लोग मुझे केज में बंद कर लेते हैं Because of my multi-colored feathers मुझे तो लगता है सारी birds में सबसे ज़्यादा happy and lucky तुम ही हो Because nobody keeps you in cage ये सुनकर crow को realize हुआ कि सच में वही सबसे ज़्यादा लगी है कम से कम कोई उससे cage में बंद तो नहीं करेगा So children, हमने इस कहानी से सीखा कि we should not compare ourselves with others and be happy with what we have मतलब हमें किसी से अपनी दुलना नहीं करनी चाहिए और हमारे पास जो कुछ भी है हमें उसी में खुश रहना चाहिए